इसी बंद होते ही मूर्ति को आ जाता है पसीना मध्यप्रदेश के जबलपूर शहर में काली माता का एक सेकड़ो साल पुराना मंदिर है मंदिर को एतिहासिक और चमतकारिक भी माना जाता है यहां पर अक्सर ही आपकी आखों के सामने कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर अपनी ही आखों पर भरोसा नहीं होता हेलो दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि अपने दोस्तों में आपकी गिंती स्मार्ट लोगों में हो तो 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 अब जिसमें हम फिल्म और खेल पूत की जानकारियों के इलावा बहुत सारे रूचक और अन्सुल्जय रहस्यों से आपको इसलिए दोस्तों इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। ऐसा ही कुछ लोगों के साथ तब हुआ जब इस मंदिर में एसी बंध होते ही काली माता को पसीना आने लगा। ये कोई पहला मौका नहीं था बल्कि एसी के बंध होते ही काली मा को बार बार पसीना आता है। जबलपूर में लगभग 600 साल पहले काली की भव्य प्रतिमा को गुंडवाना सामराज्य के दौरान स्थापित किया गया था। कहते हैं कि तब से ही माता की प्रतिमा को जरा सी भी गर्मी सहन नहीं होती और मूर्ती को पसीने आने लगते हैं। समय के साथ-साथ ही मंदिर में AC लगवाया गया ताकि माता को गर्मी ना लगे। इस वज़े से मंदिर में हमेशा AC चलता रहता है। कभी कभी कुछ कारणों की वज़े से AC नहीं चलता है या फिर बिजली जाती है तो मूर्ती से निकलते पसीने को साफ साफ देखा जा सकता है। काली माता के पसीने निकलने के कारणों पर अनेक बार खोज भी की गई है लेकिन विज्ञान के पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं है। आशा करते हैं कि आपको ये जानकारी जरूर पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही एक रूचक जानकारी के साथ। दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिख कर बताए।